इस क्वेश्चन में हमें ये प्रूव करना है। यहाँ पे हम एल एच एस सॉल्व करते हैं पहले। एल एच एस मेरा कुछ ऐसे है, यहाँ पे दो साइन की टर्म्स ऐड हो रही हैं, तो हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं यहाँ पे sine x plus sine y equal to this. X की जगह डालता हूँ मैं फाइव एक्स और वाई की जगह डालता हूँ मैं थ्री एक्स, तो ये आ जाएगा मेरा कुछ ऐसे। इसे हम सॉल्व करें तो ये आ जाएगा, यहाँ पे टू बाहर ले लिया, ये eight x by two four x हो जाएगा, तो साइन फोर एक्स और ये कॉस एक्स। अब कॉट होता है कॉस बाय साइन, तो इसे लिखते हैं cos four x by sine four x. Sine four x और साइन फोर एक्स कैंसिल हो गए, बचेगा मेरे पास two cos four x cos x. तो मेरा एल एच एस सॉल्व हो गया और सॉल्व नहीं करते इसे। अब आर एच एस सॉल्व करते हैं। आर एच एस हमारा कुछ ऐसे है, यहाँ पे दो साइन की टर्म्स सब्ट्रैक्ट हो रही है, तो हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे यहाँ पे sine x minus sine y का। ये हमारा कुछ ऐसा होता है, एक्स की जगह डालता हूँ मैं फाइव एक्स, वाई की जगह डालता हूँ मैं थ्री एक्स, तो ये मेरा कुछ ऐसे आ जाएगा। इसे हम सॉल्व करें तो ये मेरा आ गया कुछ ऐसे। कॉट को मैं लिखता हूँ कॉस बाय साइन, यहाँ पे साइन एक्स और साइन एक्स कैंसिल हो जाएगा, बचेगा टू कॉस फोर एक्स और कॉस एक्स। ये मेरे एल एच एस के इक्वल है, तो एल एच एस और आर एच एस इक्वल आ गए, हेंस प्रूफ्ड।